नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime TV और मैं हूं आपके साथ मुस्कान अजमानी। हमारे दैनिक कार्यक्रम समय चक्र में आप सभी का स्वागत है और इस खास पेशकश में हमारे साथ मौजूद है ज्योतिष पंडित रविशंकर जी। रविशंकर जी, Prime TV पर मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करूंगी।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
देखिए पंडित जी, आज है मंगलवार का दिन और मंगलवार के दिन का पंचांग क्या है?
जी, ओम भौमाय नमः, ओम भौमाय नमः, ओम भौमाय नमः, ओम भौमाय नमः, ओम भौमाय नमः। आज का पंचांग विक्रम संवत 2080, कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष प्रतिपदा, उपरांत द्वितीया। आज काफी आश्रमों में अन्नकूट आज भी मनाया जा रहा है। साथ ही चंद्रमा वृश्चिक राशि में स्थित, दिन मंगलवार, नक्षत्र अनुराधा, राहु काल 3 बजे से सायं 4:30 बजे तक, सूर्योदय सुबह छह बजकर चौबीस मिनट प्रातः और सूर्यास्त शाम पाँच बजकर सोलह मिनट सायंकाल। आज दिनांक 14 November 2023 आप सभी के लिए शुभ और अच्छा हो।
ठीक है, देखिए पंडित जी, ये तो रही पंचांग की बात, लेकिन अब आपसे राशिफल भी जानना चाहेंगे कि आज जो लोगों के तारे हैं वो क्या कुछ कहते हैं और आज उनका दिन कैसा रहने वाला है। आप चलिए रुक करते हैं राशियों की ओर। सबसे पहले जानना चाहेंगे मेष, वृष और मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा होगा।
देखिए, मेष राशि, पहली राशि मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए क्रोध ना करें आज के दिन। कार्य में व्यवधान उत्पन्न हो सकता है आपकी क्रोध की वजह से। हनुमान जी का ध्यान करें, मन में संतोष रखें, फल आपको अच्छा मिलेगा। दूसरी राशि वृषभ राशि। वृषभ राशि आपके लिए मानसिक प्रसन्नता रहेगी, साथ ही कार्य क्षेत्र को बेहतर ढंग से आप कर पाएंगे। जो कार्य आप करते हैं वो बेहतर ढंग से हो पाएगा। साथ ही आप ध्यान रखें, शत्रुओं से सावधान रहें, कार्य पर पूरा ध्यान लगाएं आप। तीसरी राशि मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन धन संबंधी कार्य आपके लिए अच्छा रहेगा। साथ ही आप किसी ना किसी से, ऐसे व्यक्ति से मिले, उससे सलाह लेंगे तो आपका कार्य और बेहतर तरीके से हो पाएगा। परिवार में शांति का वातावरण रहेगा। पत्नी का ध्यान रखें।
ठीक है, देखिए ये तो शुरुआती तीन राशियों की बात रही, लेकिन अब बाकी तीन राशियों के बारे में भी जानना चाहेंगे। कर्क, सिंह और कन्या, इन तीनों राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा?
देखिए, चौथी राशि कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए धन लाभ के योग हैं। स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी आ सकती है। आय, आय से संबंधित थोड़ा ध्यान रखें और गले से संबंधित आपके स्वास्थ्य में दिक्कत हो सकती है, उसका भी ध्यान रखना होगा आपको। और बाकी का आज का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा।
पांचवी राशि सिंह राशि, पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। किसी प्रियजन से आपकी मुलाकात हो सकती है, उससे मन आपका प्रसन्न रहेगा। साथ ही आप थोड़ा पिता का अपने स्वास्थ्य अगर उनका खराब चल रहा है तो उसको लेकर थोड़ा ध्यान रखें। आपकी अगली राशि कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए आज का दिन व्यापार में लाभ, निवेश अगर आप करना चाहते हैं तो सही समय है, कर सकते हैं। धन लाभ के योग हैं, शेयर मार्केट में फायदा हो सकता है। आप अगर शेयर मार्केट का कार्य आप करते हैं तो उसमें आपको लाभ हो सकता है।
ठीक है पंडित जी, अब बाकी की राशियां क्या कहती हैं हम ये भी आपसे जानना चाहेंगे। अब बात करेंगे तुला, वृश्चिक और धनु राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा होगा।
तुला राशि वालों के लिए मन को शांत रखें। आप किसी पुराने परिचित से भेंट कर हो सकती है आपकी। धन खर्च पर नियंत्रण रखें। साथ ही पेट से संबंधित आपको परेशानी हो सकती है। व्यापार के लिए तो अच्छा है, लेकिन आप अपने स्वास्थ्य को, खान पान का विशेष ध्यान रखें। अगली राशि का रुख करते हैं वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि फिजूल खर्च से बचें, खान पान पर विशेष ध्यान रखें। किसी को आप अगर कुछ दान स्वरूप देना चाहते हैं तो वो दें, आपके लिए अच्छा रहेगा। वाहन सावधानी से चलाएं। अगली राशि धनु राशि। धनु राशि वालों के लिए मन में खुशी का वातावरण रहेगा, धर्म के प्रति आपका आस्था बढ़ेगा। साथ ही कानूनी क्षेत्र में परेशानी हो सकती है तो उसका ध्यान रखें। अगर आपका कोई कानूनी वाद विवाद चल रहा है तो उसको गंभीरता से लें और साथ ही आप अपने किसी प्रियजन से मिल सकते हैं जिससे आपका मन थोड़ा शांत रहेगा।
ठीक है पंडित जी, अब बाकी जो बची तीन राशियां हैं अब उनके बारे में भी हम आपसे जानना चाहेंगे कि मकर, कुंभ और मीन राशि वालों का आज का दिन कैसा रहेगा।
देखिए, जो अगली राशि है मकर राशि। मकर राशि वालों के लिए धन के योग हैं, कार्य क्षेत्र में सफलता आपको मिल सकती है, नए रिश्तेदार से आपको मदद मिल सकती है और उससे आपका मन बहुत ही प्रसन्न रहेगा। साथ ही आपको प्रसन्नता का माहौल आपके शरीर में और आपके परिवार में रहेगा। अगली राशि कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी। भाई, अगर आपकी छोटी बहन या बड़ी बहन है, उन, वो अस्वस्थ हैं तो उनका ध्यान रखें। साथ ही आप कार्य सिद्धि के योग हैं और आपके धन लाभ के भी योग हैं।
आप रा, आखिरी राशि मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए व्यक्तिगत संबंध मजबूत होंगे, साथ ही अपने माता का आपको स्नेह मिलेगा, उससे आपको तरक्की भी होगी। साथ ही वाणी पर संयम रखें, मतलब किसी से फालतू लड़ाई झगड़ा ना करें, लिमिट में बात करें, वाणी पर नियंत्रण रखेंगे तो कार्य और भी अच्छे ढंग से हो पाएंगे।
ठीक है, देखिए पंडित जी, आज है मंगलवार का दिन और आज भगवान हनुमान की पूजा अर्चना की जाती है।
जी।
लगातार मंदिरों के बाहर हमने भारी भीड़ भी देखी है, लेकिन मंगलवार के पीछे हनुमान जी की पूजा करने की वजह आखिर क्या है?
जी देखिए, हनुमान जी, ऐसा कहा जाता है कि हनुमान जी द्वापर और त्रेता युग ही नहीं, कलयुग में भी अभी हैं। आप अगर हनुमान जी की पूजा करते हैं तो सारे ग्रह आपके फेवर में रहेंगे। हनुमान जी ब्रह्मचर्य के साथ ही लोगों की अगर किसी को कोई पीड़ा होती थी, उनका नाम लेते हैं तो हनुमान जी जरूर उसको अच्छा मार्ग और रास्ता दिखाते हैं। इसलिए हनुमान जी की पूजा करने से आपके सारे कष्ट दूर रहेंगे। तो आज मंगलवार का दिन है, आप हनुमान जी को उनका प्रिय जो भोजन है, आप लड्डू चढ़ा सकते हैं, आप तांबूल चढ़ा सकते हैं, मीठा पान भी अति प्रिय है। साथ ही आप उनको चोला भी चढ़ाएंगे तो बेहतर रहेगा आपके लिए।
ठीक है, देखिए पंडित जी, ये तो आपने बताया कि आखिर मंगलवार को ही क्यों मनाया जाता है, जो भगवान हनुमान की पूजा है वो मंगलवार को क्यों की जाती है, लेकिन इस सेशन की शुरुआत में आपने कहा कि आज का जो राहु है वो तीन बजे से कुछ राशियों पर उसका प्रभाव देखने को मिलेगा।
तीन बजे से साढ़े चार बजे तक।
जी, कितने बजे तक इसका प्रभाव देखने को मिल सकता है और किन राशियों पर इसका दुष्प्रभाव भी पड़ सकता है?
देखिए, अगर आप देखिए, राहु तो वैसे जहां बैठते हैं वहां अच्छा करते हैं, लेकिन जहां दृष्टि देते हैं वहां अच्छा नहीं करते हैं।
हम्म।
तो आप राहु काल में अगर कोई कार्य शुरू करना चाहते हैं तो विशेष देख लें, उस कार्य को राहु काल में शुरू ना करें। अगर कोई यात्रा भी कर रहे हैं, ऐसा अपने बड़े बुजुर्ग मानते हैं, तो राहु काल में नहीं किया जाता है। कोशिश करें राहु काल का समय निकल जाए तभी आप पूजा, आप यात्रा करें, कोई नया कार्य करें, या पूजा पाठ भी राहु काल में वर्जित होता है।
हम्म।
राहु काल के समय केवल आप भजन कर सकते हैं। कोई अनुष्ठान आप रखना चाहते हैं तो वो राहु काल से पहले ही रखा जाता है, तो आप विशेष ध्यान रखें, राहु काल से बचना चाहिए। और साथ ही आप भक्ति करेंगे तो आपको आसानी रहेगी।
लेकिन देखिए पंडित जी, राहु काल का तो जिक्र हमने आज किया है, अगर कोई यात्रा करना चाहता हो, जैसे यात्रा प्री प्लान्ड भी होती है कि हमने प्लान किया है, हमें आज यात्रा पे जाना है या हमें शुभ काम शुरू करना है, अगर ऐसी स्थिति में हमारे पास क्या उपाय है?
देखिए, अगर आपको यात्रा करना ही पड़ता है उसी समय में तो आप या तो अपना कोई वस्त्र पहले बाहर कहीं रख दें, या तो फिर आप हनुमान जी का नाम लेके करेंगे। हनुमान जी सारे विघ्न हरता है और वो अपने जितने भक्तों को होता है सही मार्ग दिखाते हैं और कोई विपत्ति नहीं आने देते हैं। तो आप हनुमान जी का नाम लेके उनकी पूजा करके उनको लड्डू चढ़ा के आप निकलिए, आपका कार्य सिद्ध होगा।
ठीक है, देखिए पंडित जी, अभी लगातार आपने जिक्र किया कि राहु की अगर दृष्टि किसी राशि वालों पर पड़ जाती है तो वो उनके लिए थोड़ी घातक भी साबित हो सकती है। आज किन राशि वालों को विशेष ध्यान रखने की बहुत जरूरत है राहु काल के दौरान?
देखिए, राहु इस समय पंचम भाव में स्थित है, तो गुरु के साथ स्थित हैं, तो आपको विशेष सावधान रहना होगा।
हम्म।
और साथ ही आप राहु की जो दृष्टि होती है पाँच सात नौ होती है, तो अभी वो पंचम भाव में है, तो आप सप्तम तो लाभ पे पड़ रहा है, आप धन किस मार्ग से अर्जित कर रहे हैं, ये सब विशेष आपको ध्यान रखना होगा।
हम्म।
और अगर इस सब का आप विशेष ध्यान रखते हैं तो आपके कार्य अच्छे होंगे और सिद्ध होंगे।
पंडित जी, अभी आपने जिक्र किया कि जो राहु की दृष्टि है वो पांच, सात और नौ होती है, ये मैं आपसे थोड़ा संक्षेप में जानना चाहती हूँ कि ये दृष्टि पांच, सात और नौ ही आखिर क्यों होती है?
देखिए, हर ग्रह की अलग अलग दृष्टि होती है।
हम्म।
चंद्रमा, सूर्य, मंगल, चंद्रमा, सूर्य, बुध, शुक्र, इन ग्रहों की जो दृष्टि होती है वो सात होती है। मंगल की आपकी जो होती है वो तीन दृष्टियां होती हैं। साथ ही गुरु की भी तीन दृष्टियां होती हैं, पाँच सात नौ। शनि की भी तीन, जो गुरु की दृष्टि होती है वही राहु केतु की भी होती है, पाँच सात नौ।
हम्म।
शनि का जो होता है वो तीन सात दस होता है, ठीक है। ऐसे मंगल का भी अलग दृष्टि होती है। तो आप दृष्टियां जो उनकी होती हैं वो भी खास महत्वपूर्ण होती हैं। कहाँ बैठे हैं, कौन सी उनकी दृष्टि आपके कैरियर पर पड़ रही है या आपके लग्न पर पड़ रही है, आपके धन भाव पे पड़ रही है, आपके लाभ पर पड़ रही है, तो ये आपके भाग्य पर पड़ रही है, तो ये सब बेहद खासा महत्वपूर्ण होता है। ग्रह जहाँ बैठते हैं उनकी दृष्टि भी बहुत महत्वपूर्ण होता है। तो ये सब चीज़ें जो हैं वो ज्योतिष, वैदिक ज्योतिष में एक अच्छा और बहुत ही जानने वाला चीज़ है। तो आप सभी को जानना चाहिए हमारी कुंडली में कौन सा ग्रह कहाँ बैठा है, क्या दृष्टि है, तो उससे आप बेहतर कर पाएंगे। अगर आपके कोई नकारात्मक दृष्टियाँ पड़ रही हैं तो उससे आप बच पाएंगे, आप उसका उपाय कर पाएंगे, तो आपका जीवन और भी बेहतर हो जाएगा।
ठीक है, देखिए पंडित जी, ये तो हर एक दिन का कुछ ना कुछ विशेष होता है और आप हर बार हमें कुछ ना कुछ विशेष बताकर ही जाते हैं और उपाय बता के जाते हैं। आज का विशेष क्या है?
जी, आज का विशेष देखिए, आपके कुंडली में अगर मंगल नीच का है, शत्रु का है या आपको दिक्कत कर रहा है, चोट चपेट ज़्यादा लग रहा है, गुस्सा बहुत आ रहा है, तो इस सब का थोड़ा विशेष ध्यान रखना होगा। आप हनुमान जी की विशेष पूजा करें मंगलवार के दिन, उनको पान चढ़ाएं, लाल लड्डू चढ़ाएं, अगर हो सके तो आप लाल मसूर की दाल दान करें, इससे आपका मंगल मजबूत होगा। और ओम भौमाय नमः का जाप भी आप कर सकते हैं इस मंत्र का, तो और भी मजबूत होगा और आपके लिए बेहतर रहेगा।
ठीक है, धन्यवाद पंडित पंडित जी हमारे साथ इस खास कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। तो हमारे दैनिक कार्यक्रम समय चक्र में फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Prime tv. नमस्कार।